Hello guys, welcome back to my YouTube channel Rozentech. तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक Ampere meter के बारे में। ये वर्क कैसे करता है तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इसको कहाँ पे कनेक्ट किया जाता है। ये Ampere meter करंट को मेजर करता है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई लोड लगा हुआ है, हीटर है या फिर मोटर है, तो उसका एम्पियर चेक करने के लिए हम इस मीटर का प्रयोग कर सकते हैं।
फिर हमारे
घरों में कितना एम्पियर यूज हो रहा है उसको भी हम इस मीटर के सहायता से मेजर करके जान सकते हैं कि मेरे घर में कितना एम्पियर का लोड है अभी। उसके अनुसार कोई भी फ्यूज़ या फिर कोई भी इक्विपमेंट यूज कर सकते हैं।
तो अपने घरों में।
इसका पॉइंट दिया हुआ है कनेक्ट करने के लिए। और Ampere meter हमेशा लोड के सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। एक वायर को बीच से कट करके और एक साइड का वायर इसमें कनेक्ट कर दीजिए और एक साइड का वायर इसमें कनेक्ट कर दीजिए। इसके बाद ये आपका Ampere meter शो होने लगेगा कि इस वायर से कितना एम्पियर फ्लो हो रहा है। वैसे Ampere meter एक क्लैंप मीटर से भी मेजर करके देखा जाता है कि कितना एम्पियर इस वायर से करंट जा रहा है। तो ये परमानेंटली यूज करने के लिए ये Ampere meter होता है। जैसे कि अपने घर के जो बोर्ड होता है उसमें इसको यूज कर सकते हैं। हम आपको इसको कनेक्ट करके सीरीज में और हम दिखाएंगे कि
तो जैसे कि यहाँ से मेरा ये मेन कनेक्शन आ रहा है मेरे इस रूम का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वायर ये दोनों एक साथ कनेक्ट है। मैंने इसको कनेक्ट करने के लिए आपको दिखाए हैं। तो यहाँ से जैसे कि दोनों वायर जा रहा है तो ये बीच में कट है, एक वायर इसमें कनेक्ट कर देंगे इस टर्मिनल वाले में और दूसरे साइड वाला दूसरे में। और इसमें ये कोई फिक्स नहीं है कि ये वाला वायर इसमें या फिर ये वाला वायर इसमें, कोई भी किसी में कट करके आप यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से कट करके और ये नीचे वायर इसको लेकर आए हैं। हम इस वायर को इसमें कनेक्ट करते हैं। तो हमें इसको कनेक्ट करने के लिए पहले घर का लाइट काटना पड़ेगा। तो चलिए हम काट करके और इसमें हम कनेक्ट करते हैं।
तो गाइस ये दोनों वायर को हम इस Ampere meter में कनेक्ट कर चुके हैं।
अब हम लाइट को ऑन करते हैं। तो अभी तो मेरे पास केवल अभी तो केवल मेरे पास लाइट ही जल रहा है, तो उतना डिफ्लेक्शन नहीं इसमें शो करेगा, क्योंकि ये हाफ एम्पियर या फिर ज़ीरो पॉइंट वन टू इतना परसेंट लेता है।
तो चलिए कोई मशीन को हम ऑन करके देखते हैं, जैसे कि इस एसएमडी मशीन को ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका एरो जो है डिफ्लेक्शन करता है या फिर नहीं करता है। तो आप देख सकते हैं साढ़े तीन एम्पियर अभी ले रहा है ये। और फिर इसको जैसे ही बंद करेंगे तो आप देख सकते हैं एसएमडी मशीन को भी ऑन कर देते हैं और अपने प्रिंटर को भी ऑन कर देते हैं।
तो आप देख सकते हैं छः एम्पियर तक लोड ले रहा था और फिर ऑन होने के बाद ये ज़ीरो पर आ जाता है।
फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने दोस्तों के पास ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching.